हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो हमारे कई साथी लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, कई लोग लगातार कमेंट कर रहे हैं कि सर CTET का एग्ज़ाम कब होगा, कब ऑनलाइन फॉर्म होंगे, ऐसा तो नहीं है कि हम फॉर्म भर ही ना पाए, हमारा फॉर्म छूट जाए। तो वो दौर चला गया है जब लोगों को पता नहीं चल पाता था कि कौन सी वैकेंसी कब आ रही है, कब निकली जा रही है, क्योंकि अधिकतर हर एक व्यक्ति जो है सोशल मीडिया से जुड़ चुका है और पूरे दिन भर आप लोगों को न्यूज़ मिलती रहती है। ये जो आपके सामने न्यूज़ लगी है, CTET आवेदन 2022 तिथि घोषित, इंतजार हुआ ख़त्म। ये न्यूज़ भी लोकल न्यूज़ थी, वायरल हुई थी और इस न्यूज़ को देखकर कितने लोग परेशान हो रहे हैं, रोज़ कमेंट करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, सर फॉर्म भर रहे हैं। ऐसा तो नहीं है कि फॉर्म भरे जा रहे हो, मुझे पता ही नहीं चल रहा है, ऐसी कौन सी वेबसाइट है। तो आप लोगों को बता दें कि अभी तक ऐसा कुछ हुआ नहीं है, क्योंकि अभी तक कोई नोटिफिकेशन आई नहीं है CTET की तरफ से। नोटिफिकेशन कब आई थी, कब तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे और जो भी कुछ क्वेश्चंस हैं उनका जवाब हम देने वाले हैं। जो लोग जो लगातार कमेंट्स हमारे पास आती रहती हैं, सभी क्वेश्चन आज हम आपके लेकर के आए हैं, तो एक एक करके सभी क्वेश्चन का जवाब देने वाले हैं। यहाँ पे सबसे पहले लिखा है कि एग्ज़ाम कैसे होगा, ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा, ये भी बहुत सारे बच्चे लगातार पूछते रहते हैं। तो आप लोगों को पता है कि आपका प्रीवियस ईयर 2021 और 22 में जो एग्ज़ाम हुआ था CTET का, वो एग्ज़ाम आपका ऑनलाइन कराया गया था CTET के द्वारा। अभी तक तो हमें यही देखने को मिल रहा है कि जो भी एग्ज़ाम एक बार ऑफलाइन से ऑनलाइन की तरफ चला गया, चाहे वो रेलवे का हो या फिर कोई भी अदर्स कोई भी एग्ज़ाम हो, तो वो दोबारा से कभी भी ऑफलाइन की तरफ नहीं आता है, क्योंकि वो फिर ऑनलाइन ही करवा जाते हैं। तो यहाँ पर भी 99.9% यही संभावना है कि अब दोबारा से CTET ऑफलाइन नहीं होगा। जब भी होगा एक साल में एक बार होगा या फिर डेढ़ साल में होगा, दो साल में होगा, जब होगा जब ऑनलाइन ही होगा। उसके बाद में जो सबसे ज़्यादा एक क्वेश्चन आ रहा है, मैं अब की बार बीएड के प्रथम वर्ष में हूँ या फिर मैं डीएलएड के प्रथम सेमेस्टर में हूँ, तो मैं मतलब CTET का एग्जाम दे सकता हूँ या फिर नहीं दे सकती हूँ। लड़कियाँ भी कई सारी कमेंट करती हैं, सर मेरा जो है डीएलएड का प्रथम वर्ष है, यानी कि पहला सेमेस्टर चल रहा है, तो एग्जाम दे सकते हैं नहीं दे सकते हैं, या फिर हमने बीएड में इस साल प्रवेश ले रखा है या फिर लेने वाले हैं। तो आपको बता दें कि जब ये नोटिफिकेशन आएगी उस समय तक जिन लोगों ने भी टीचर संबंधित किसी भी कोर्स में लोगों ने अपना एडमिशन अगर करवा लिया है या फिर कर लिया है, जो भी कुछ है, वो सभी लोग इस एग्ज़ाम के लिए क्या हो जाएंगे, वैलिड हो जाएंगे और आपका ये एग्ज़ाम जो होगा तो उसके लिए लाइफ टाइम आपका माना भी जाएगा अगर आपने CTET पास कर लिया, चाहे आपका ये पहला ही सेमेस्टर हो, चाहे आपने अभी एडमिशन लिया है, लेकिन जब नोटिफिकेशन आएगी उसके पहले आपका एडमिशन हो चुका हो, ये नहीं नोटिफिकेशन आ रही है अभी अक्टूबर में और आपका जो है एडमिशन हो रहा है नवंबर दिसंबर में, तो वो मान्य नहीं होगा। सीधी और क्लियर बात यह है। उसके बाद में लगातार टॉपिक आपका चल रहा है ये, क्या CTET ऑफलाइन होगा ऑनलाइन होगा, तो इसके बारे में हम बात कर ही चुके हैं कि CTET होगा कैसा, ऑनलाइन होने की पूरी पूरी संभावना है, ऑफलाइन वाली जो न्यूज़ है ये गलत है। तो आप लोग अपनी प्रैक्टिस जारी रखिएगा, ऑनलाइन के ऊपर भी थोड़े बहुत जल्दी जल्दी थोड़ी पढ़ने की कोशिश कीजिए, जो भी कोई क्वेश्चन आया करे जल्दी से पढ़ा कीजिए, क्योंकि जब आपके सामने स्क्रीन आएगी तो आपको इतना ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाएगा, क्योंकि डेढ़ सौ क्वेश्चन होते हैं। फिर आपको वहाँ पे क्या होता है, जो बड़े बड़े क्वेश्चन आते हैं पेडागोजी के, उनको करने के चक्कर में आपके क्वेश्चन छूट जाते हैं, या फिर आप बिना पढ़े ही आंसर तुक्का मारते हैं तो आपके नंबर कम हो जाते हैं, या फिर आप क्या होते हैं सफल नहीं हो पाते, इस चक्कर के टाइम पड़ जाता है कम। तो आप लोग लगातार ऑनलाइन क्लासें कीजिए, मतलब कि जो प्रैक्टिस क्लासें चलती हैं क्वेश्चन आंसर की, उनको जल्दी जल्दी से पढ़ा कीजिए, और कि जितनी जल्दी आप आंसर कर ले जाएंगे पढ़ के ऑनलाइन स्क्रीन पर, उतना आपका फ़ायदा होने वाला है।
आगे लिखा EXAM कब होगा और EXAM के लिए अच्छी बुक कौन सी है। अब EXAM कब होगा इसके लिए सबसे बड़ा टॉपिक यही है, क्योंकि CTET ने आपको आज से दो तीन महीने पहले ही बता, देखिए नोटिस आई थी आपकी जुलाई में, चौदह जुलाई को नोटिस आई थी, उसके बाद में CTET की तरफ से कोई भी नोटिस नहीं आई है। इसके बीच में जितने भी न्यूज़ें उड़ रही हैं सब की सब अफवाह उड़ रही हैं। CTET ऑफलाइन हो जाएगा, CTET ये हो जाएगा, CTET कल FORM भरे जाएंगे, परसों FORM भर जाएंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। इसके बाद से कोई भी न्यूज़ नहीं आई है। और ये न्यूज़ इसलिए आई थी क्योंकि CTET को भी पता है कि जो लोग EXAM देंगे अब की बार पहली बार देंगे, उनको कम से कम चार से पाँच महीने का टाइम हमें देना चाहिए अपनी तैयारी करने के लिए। और इस नोटिस देने के बाद में अगर आप लोग नहीं पढ़ रहे हैं या फिर तैयारी नहीं कर रहे हैं तो आपकी जिम्मेदारी है। CTET का रिजल्ट आता है वो कितना आता है, पच्चीस से लेकर के तीस परसेंट के बीच में ही आता है। क्यों आता है? क्योंकि सिर्फ एक से डेढ़ महीने बच्चे पढ़ते हैं और EXAM देने पहुंच जाते हैं, फिर वहाँ पे होना देना कुछ नहीं है, नंबर आते हैं पचपन साठ नंबर। उसके बाद में क्या होता है, वो क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं। क्वालिफाई सिर्फ वही बच्चे करते हैं जो लगातार छः महीने या साल भर से प्रैक्टिस कर रहे हैं, अपनी तैयारी कर रहे हैं, क्वेश्चन आंसर लगा रहे हैं, सिर्फ वही लोग पास होते हैं। उनकी संख्या इतनी होती है पच्चीस परसेंट या फिर तीस परसेंट है। तो चलिए बीच में कई सारे क्वेश्चन आपके हैं, जैसे कि NOTIFICATION कब आएगा और सिलेबस क्या रहेगा। तो सिलेबस चाहे कितना भी चेंज हो जाए लेकिन पूरा नहीं चेंज होगा। पूरा का ये नहीं है कि धरती से आकाश हो जाएगा, आकाश से धरती हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। अगर चेंज भी होगा तो एक आध चैप्टर ऊपर नीचे होगा, लेकिन फिर भी आपको यही सब पढ़ना है। का एक आध चैप्टर कम हो रहा है फिर ज़्यादा हो रहा है तो आप उसको बाद में भी देख सकते हैं आराम से, अपने दो चार दिनों में उस चैप्टर को कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इस सहारे बैठे रहेंगे कि सिलेबस आ जाए उसके बाद में हम तैयारी शुरू करें तो पूरा का पूरा सिलेबस आप नहीं कवर कर सकते हैं, ये हम लिख के दे सकते हैं। दो महीने में या फिर चालीस दिन में आप बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं कवर। अगर आपने ऐसा किया तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। अगर आपने अपनी पढ़ाई छोड़ रखी इस चक्कर में कि जब NOTIFICATION आएगा उसके बाद में हम चालू करेंगे, क्योंकि सिलेबस कुछ भी चेंज हो जाए तो एक आध चैप्टर से ज़्यादा या फिर कम होगा या फिर बढ़ेगा, इससे ज़्यादा कुछ होना नहीं है। आप लोग इसको अपने दिमाग में मोटे तौर पे रख लीजिए। NOTIFICATION की बात रही तो NOTIFICATION सितंबर के अंतिम दिनों में या फिर आपको अक्टूबर के प्रथम वीक में देखने को मिल जाएगा। अगर आपका EXAM दिसंबर में करवाया जाएगा तो अक्टूबर के पहले वीक में, अगर आपका EXAM जो है दिसंबर के लास्ट वीक से लेकर के जनवरी तक में करवाया जाएगा तो हो सकता है कि अक्टूबर के लास्ट वीक में भी आपको NOTIFICATION देखने को मिल सकता है। अगर आपका EXAM CTET जो है दिसंबर और जनवरी में करवाएगा तो अक्टूबर के लास्ट वीक, अगर दिसंबर में ही करवाएगा पूरा EXAM आपका तो अक्टूबर के पहले वीक में ही NOTIFICATION आ जाएगी, सिलेबस आ जाएगा, सब कुछ आ जाएगा और FORM भरने भी शुरू हो जाएंगे। उसके बाद में क्वेश्चन बहुत आ रहा है कि बेस्ट बुक कौन सी रहेगी। तो बेस्ट बुक के लिए हमारी अभी वीडियो हमने डाली थी, मैम की वीडियो पड़ी है, आप उसको देख सकते हैं। उसमें बताई है मैम ने कई सारी बुकें हैं जिनको आप ले सकते हैं और अपने EXAM की तैयारी कर सकते हैं। EXAM कब होगा ये क्वेश्चन बहुत आता है, तो हम बता चुके हैं जब भी EXAM होगा, अगर दिसंबर में होगा तो NOTIFICATION आने वाली है, आपकी एक हफ्ते में NOTIFICATION आपको देखने को मिल सकती है। अगर दिसंबर जनवरी में होगा तो हो सकता है कि पंद्रह दिन लग जाए NOTIFICATION आने में या फिर बीस दिन का भी समय लग सकता है। तो ये सारे क्वेश्चन आपके लगातार बन रहे थे जिस पे हमने अभी बात की है। इसके बाद में आप लोग लगातार ये भी क्वेश्चन करते हो, सर हमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगाने कहाँ से मिलेंगे।
तो यहाँ पर बिल्कुल फ्री में आपको मिलने वाले हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। मास्टर अड्डा लर्निंग ऐप बहुत सारे लोगों ने डाउनलोड भी कर लिया है, तीन हज़ार तक लोगों ने डाउनलोड कर रखा है अभी तक। अगर आपको भी ज़रूरत है प्रीवियस ईयर पेपर लगाने की तो आप यहाँ पर जाकर के ऐप को डाउनलोड करिए गूगल प्ले स्टोर से। उसके बाद में आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं प्रीवियस ईयर के पेपर, जो कि बिल्कुल फ्री में मिलने वाले हैं। साथ में यूट्यूब पर जितनी भी क्लासें होती हैं उनकी पीडीएफ मिलने वाली है। और CTET परीक्षा के लिए जो हमारे नोट्स हैं, अगर आप चाहें तो खरीद सकते हैं। जिन लोगों को भी आवश्यकता है वो लोग खरीद सकते हैं, कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, नहीं तो कोई ज़्यादा रेट है, जिनको आवश्यकता होगी ज़रूर खरीद लेंगे वो लोग। बाकी बात रही आपके एन सी बुक की, तो आपको एन के लिए यहाँ वहाँ भटकने की ज़रूरत नहीं है। सीधे हमारा ऐप डाउनलोड कीजिए आप लोग। यहाँ पर आपको क्लास थर्ड से लेकर के क्लास एट तक की पूरी एन बुक मिलेंगी, वो भी चैप्टर वाइज मिलने वाली, हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में मिलने वाली हैं। तो यहाँ वहाँ डाउनलोड करेंगे आप दो से चार दिन के बाद में, वो फिर मिलती नहीं आपको, ढूँढने से कहाँ चली गई। तो सीधे आप लोग ऐप को डाउनलोड कीजिए, यहाँ से आपको भी कुछ चाहिए पढ़ने की चीज़ें हो, चाहे चाहे वो टेस्ट पेपर हो, सब कुछ मिल जाएगा। तो चलिए आप लोग तैयारी करते रहिएगा। जो लोग तैयारी नहीं कर रहे हैं वो लोग बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं अपने साथ, अपने आप को धोखा दे रहे हैं, क्योंकि दो महीने की तैयारी में आप CTET का एग्जाम नहीं निकाल पाएंगे अगर आपने पहले से तैयारी नहीं कर रखी है। जिन लोगों ने पहले से अपना पूरा सिलेबस कर रखा है, सिर्फ उनको रिवीजन करना है, उनके लिए तो ठीक है, दो महीने भी काफ़ी हैं, वो लोग रिवीजन कर सकते हैं। लेकिन जिनको अभी पूरी तैयारी करनी है और NOTIFICATION के ऊपर बैठे वो लोग हैं, तो उनका कुछ होने वाला है नहीं, उनको अगले साल एग्जाम फिर से देना पड़ेगा। या आप लिख करके रख लीजिए। तैयारी कर चुके हैं उनके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं है। जो लोग अभी तैयारी नहीं कर पाए हैं तो वो लोग अच्छे तरीके से क्लासें कीजिए। जो भी कोई जहाँ भी आप पढ़ते हैं अच्छे तरीके से पढ़ते रहिएगा और नोट्स बनाइएगा ज़रूर। आपको हमारे साथ में पढ़ना है तो हमारी भी क्लासें नियमित रूप से चल रही हैं, जैसे कि हम EVS की थ्योरी कर रहे हैं, बारह से तेरह क्लास हो चुकी हैं। बहुत अच्छे तरीके से कई सारे बच्चों ने नोट्स भी बना दिए हैं। जो आपके सीडीपी की क्लासें हैं, जो कि प्रीवियस ईयर पेपर हुए थे, वो पेपर भी हम साथ में करवा रहे हैं, साथ में मैथ्स पेडागोजी के भी पेपर करवा रहे हैं और हिंदी पेडागोजी की भी क्लासें चल रही हैं। तो जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं चैनल को, वो लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ में अपनी तैयारी कर सकते हैं। उम्मीद है आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। और जो लोग ये रोज़ फेक न्यूज़ डालते रहते हैं, CTET की NOTIFICATION आउट हो गई, ये हो गया, वो हो गया, वहाँ पर आप लोग दिमाग ना लगाइएगा। आपका कार्य है अच्छे तरीके से पढ़ाई करना और पढ़ाई करने के बाद में एग्जाम में अच्छे तरीके से उसको अपने द्वारा की गई मेहनत को वहाँ पे सफल करना। लोग सिर्फ मेहनत कीजिए, जब भी NOTIFICATION आएगी आपको जरूर पता चल जाएगा। ऐसा कभी भी नहीं होगा कि NOTIFICATION आ जाए और आपका FORM ना पड़ पाए, डेट निकल जाए, क्योंकि अब सोशल मीडिया बहुत हावी हो चुका है। आपको तुरंत पता चल जाएगा दस से पंद्रह मिनट के अंदर कि आज से जो है CTET के FORM भरे जाएंगे। तो ये जो फेक न्यूज़ रोज़ आती हैं, रोज़ कई सारे चैनल के पास यही कार्य है, सुबह उठते हैं और एक फेक न्यूज़ बना करके डाल देते हैं। लड़के पूरे दिन भटकते रहते हैं, इस क्लास के नीचे कमेंट करेंगे, उस क्लास के नीचे, इस चैनल पे, उस चैनल पे, पूरे दिन दौड़ते भागते रहते हैं, यही पता करते रहते हैं न्यूज़ सही है या फिर गलत है। तो कहीं भटकने की ज़रूरत आपको नहीं है, सीधे सीधे आप लोग पढ़ाई कीजिए, अपनी दिमाग को एक जगह पर लगाइए पढ़ाई के ऊपर, इसके ऊपर मत लगाइए कब FORM भरे जाएंगे। जब CTET ने बोल दिया कि दिसंबर में एग्जाम होगा तो दिसंबर में एग्जाम होगा। आपको जब भी FORM भरे जाएंगे आपको FORM भर देना है बस। उसके बाद में क्या, उसके बाद में फिर से पढ़ाई करनी है। तो आप लोग अपनी पढ़ाई को जरूर करते रहिएगा, भटकिएगा नहीं यहाँ वहाँ। तो चलिए धन्यवाद, बाय बाय, मिलेंगे आपको अगले क्लास में। जब तक आप लोग तैयारी करिएगा अच्छी तरीके से।